हेलो व्यूअर्स, लोक शिक्षण संचालनालय मध्य प्रदेश की तरफ से एक महत्वपूर्ण आदेश है आपकी बोर्ड परीक्षाओं से संबंधित। तो आइए देख लेते हैं यह आदेश क्या है। कक्षा दसवीं और बारहवीं की बोर्ड परीक्षा से संबंधित आदेश है और बोर्ड परीक्षा के पूर्व आपको कौन सी एग्ज़ाम देनी है और किस प्रकार से तैयारी करनी है, इसके बारे में यहाँ पर समस्त जानकारी है। तो यह आदेश जो है समस्त प्राचार्य के नाम से है, शासकीय हाई स्कूल उच्चतर माध्यमिक विद्यालय के लिए है और इसका विषय है वर्ष 2023 के बोर्ड परीक्षा पूर्व अभ्यास के आयोजन विषयक। तो आपकी बोर्ड परीक्षा के पहले पूर्व अभ्यास किया जाएगा। इस बार आपकी preboard exam नहीं होगी, preboard exam नहीं होगी, बल्कि बोर्ड परीक्षा पूर्व अभ्यास किया जाएगा। तो इस आदेश में लिखा है, सत्र दो हज़ार बाईस तेईस में प्रदेश के समस्त हाई स्कूल एवं हायर सेकेंडरी विद्यालयों में कक्षा दसवीं बारहवीं की बोर्ड परीक्षा के पूर्व अभ्यास दिनांक 30 जनवरी 2023 से दिनांक 11 फरवरी तक कराए जाएं। तो बोर्ड परीक्षा के पहले बोर्ड परीक्षा की तैयारी के लिए आपसे अभ्यास किया करवाया जाएगा स्कूल में 30 जनवरी से 11 फरवरी के बीच में, और इस हेतु निम्नलिखित निर्देश दिए जाते हैं। तो इसके जो जो निर्देश दे रखे हैं वह है, राज्य स्तर से विमर्श पोर्टल पर प्राचार्य लॉगिन पर दिनांक 27 जनवरी 2023 से संलग्न प्रपत्र एक में दर्शाई गई सूची अनुसार निम्नानुसार सामग्री उपलब्ध होगी। तो यहाँ तो प्राचार्य के लिए आदेश है कि उनके पास जो सामग्री आएगी वह फोटोकॉपी करवा के या उसको डाउनलोड करके आपको देंगे। तो यहाँ पे होगा विभिन्न विषयों के चार चार प्रश्न पत्र होंगे उसमें, और कक्षा दसवीं हेतु अभ्यास प्रश्न पत्रों के आदर्श उत्तर भी रहेंगे और कक्षा बारहवीं हेतु वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के आदर्श उत्तर रहेंगे। इसके साथ ही माध्यमिक शिक्षा मंडल द्वारा जारी ब्लूप्रिंट के आधार पर विद्यालय स्तर पर विभिन्न विषयों के और अधिक सेट तैयार कराए जा सकते हैं। और इसके बाद लिखा, संलग्न प्रपत्र दो के अनुसार जिन विषयों के प्रश्न पत्र संचालनालय स्तर से उपलब्ध नहीं कराए जा रहे हैं उनके चार चार सेट विद्यालय प्राचार्य अपने स्तर पर मंडल द्वारा जारी ब्लूप्रिंट के आधार पर आदर्श उत्तर सहित तैयार कराए जाएंगे। तो यहाँ पे स्पष्ट है कि इस बार आपकी क्योंकि preboard exam नहीं होगी तो उसके स्थान पर आपसे पेपर हल करवाए जाएंगे। स्कूल में ही चार चार प्रश्न पत्र स्कूल में उपलब्ध करवाए जाएंगे या बोर्ड की तरफ से, और इनको हल करवाकर आपको बोर्ड एग्ज़ाम की तैयारी का अभ्यास करवाया जाएगा। इसके बाद हम देख लेते हैं प्रपत्र तीन के अनुसार दिनांक 30 जनवरी 2023 से 11 फरवरी 2023 की अवधि में प्रतिदिन उस दिनांक को दर्शाए विषय शिक्षक द्वारा कक्षा दसवीं और बारहवीं के विद्यार्थियों को प्रश्न पत्र हल करने हेतु एक दिवस पूर्व विषय कालखंड में दिए जाएँगे। तो एक दिन पहले ही आपको पेपर दिए जाएँगे हल करने के लिए, उस हेतु मार्गदर्शन भी दिया जाएगा। विद्यार्थी मार्गदर्शन प्राप्त करने के उपरांत उन प्रश्न पत्रों को कक्षा में हल कर सकते हैं अथवा प्रश्न पत्रों को हल करने के लिए अपने घर भी ले जा सकते हैं। तो ये सुविधा भी है, या तो आप कक्षा में ही हल कर लो या फिर आप घर लाकर हल कर लो, क्योंकि घर लाकर ही हल करना पड़ेगा। पेपर जो है तीन घंटे का समय रहता है और इतना समय स्कूल में आपको मिलेगा नहीं। अभ्यास हेतु विद्यार्थियों को उत्तर पुस्तिकाएं भी उपलब्ध कराई जाएगी। इसके बाद है यहाँ पर 30 जनवरी 2023 से प्रत्येक विषय हेतु दो कालखंडों को एक किया जावे, जिससे छात्रों को आपस में उत्तर पुस्तिकाओं को चेक करने तदुपरांत विषय शिक्षक द्वारा कठिन बिंदुओं को हल कराने हेतु पर्याप्त समय मिल सके। तो आपकी उत्तर पुस्तिकाएँ भी चेक होगी। ठीक है, पूर्व दिवस पर दिए गए प्रश्न पत्र की उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन अगले कार्य दिवस विद्यार्थियों से आपस में उत्तर पुस्तिकाएँ बदलकर मॉडल उत्तर के आधार पर करवाया जाए। इससे राष्ट्रीय शिक्षा नीति में उल्लेखित पीयर लर्निंग की भावना भी सुदृढ़ होगी तथा एक दूसरे के उत्तर को देखकर विद्यार्थी परीक्षा में बेहतर तरीके से विषय वस्तु की प्रस्तुति के संबंध में भी जान पाएँगे। तो इस प्रकार से आपकी कॉपी चेक होगी, लेकिन आगे यहाँ पर दे रखा है कि आपके शिक्षक आपकी कॉपी चेक करेंगे। यहाँ पर दे रखा है कि विषय शिक्षक स्वयं समस्त उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन कर, करेंगे तथा प्राचार्य न्यूनतम 10 प्रतिशत मूल्यांकित उत्तर पुस्तिकाओं को रैंडम सैंपलिंग के आधार पर चेक करेंगे और यह जो है आपके नंबर भी सूचीबद्ध होंगे, आपके नंबर भी यहाँ पर विद्यालय द्वारा रखे जाएँगे। समस्त विद्यालयों में बोर्ड परीक्षा पूर्व अभ्यास संपन्न हुआ, इसको सुनिश्चित करने के लिए विद्यार्थियों में कक्षावार, विषयवार एवं छात्रवार अंकों का संधारण किया जाए। प्राचार्य कक्षा दसवीं बारहवीं के कक्षाओं के के कक्षाओं के सी, डी और ई ग्रेड के विद्यार्थियों का रिकॉर्ड स्वयं के डेस्क पर रखें। तो यहाँ पे आपके अंकों को भी संभाल कर रखा जाएगा। हो सकता है ये कभी काम भी आ जाए किसी तरह से। तो आपको परीक्षा पूर्व अभ्यास के सारे पेपर अच्छे से हल करने हैं और इससे संबंधित जानकारी आपको स्कूल में भी मिलेगी और चैनल पर भी मिलेगी। अब जो परीक्षा पूर्व अभ्यास है इससे संबंधित तो आपको यहाँ पर जो बोर्ड द्वारा पेपर जारी किए जाएँगे, एक आदर्श एक आदर्श प्रश्न पत्र या मॉडल पेपर होगा, उनको आपको हल करना होगा पूरा और हल करके वापस स्कूल में जमा करवाने होंगे। और यहाँ आपकी प्री बोर्ड परीक्षा नहीं होगी, बल्कि इसके स्थान पर अभ्यास प्रश्न पत्र आपको मिलेंगे, ठीक है। प्री बोर्ड एग्जाम के स्थान पर बोर्ड परीक्षा पूर्व अभ्यास का आयोजन किया जाएगा, जिससे कि आप पेपर को हल कर सको। जो कठिन जो प्रश्न होंगे वो आपको स्कूल में समझाए भी जाएंगे और उसको समझकर आप आगे जो कठिन प्रश्न आ सकते हैं एग्जाम में उनको भी हल कर सकोगे। तो इस प्रकार से एक नया आदेश है लोक शिक्षण संचालनालय मध्य प्रदेश की तरफ से। तो इसी प्रकार के और वीडियो देखने के लिए कक्षा दसवीं की संपूर्ण तैयारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।